मैं और मेरा लैप्टॉप अक्सर ये बाते करते हैं जैसे ही घर से सत्संग को निकला मैं होकर टिप टॉप पीछे से चिड़ाते हुए कुछ यूँ बोला मेरा लैप्टॉप सत्संग में जाने वाले ओ दिखावे के पुतले ज्यान की कोछ चैटिंग शैटिंग हमसे भी कर ले उसके चिड़ाने पर आया मुझे बहुत गुसा और मैं लैप्टॉप पे जोर से बरसा बिजली के यंद्र स्विच ओफ कर दूँगा ज्यादा करेगा बात वो बोला अबे जा पहले आईने में जाकर देख अपनी आउकाद देख तेरे दिल की हाट डिस्क पर कैसे कैसे सॉफ्ट वेर्स का जाल है निंदा नफरत और ईशा सभी स्पाइवेर्स तो इंस्टॉल्ड है इनकी वजह से प्यार का प्रोग्राम ठीक से रन नहीं हो पाता है और मनमत का खतरनाक वायरस फ्री में डाउंलोड हो जाता है फिर यह डिंजरस वायरस गुर्मत की फाइल्ड को रीड़ उल्ली कर देता है मन का प्रोसेसर चाहे स्ट्रॉंग हो फिर भी ये सिस्टम हांग कर देता है वैसे निरंकार का सर्वर तो कभी भी डाउन नहीं हो हमेशा तुम्हारा कनेक्शन ही टाइम आउट होता है मैंने लैप्टॉप की बातों में हां में हां तो मिलाई पर खुद को शरम से बचाने की एक युक्ती याद आई मैंने कहा सेवा सिम्रन और सत्संग का एंटी वैरस भी तो इंस्टॉल किया है और मन के सिस्टम की मेंटेन यानी एमसी का कॉंट्राक्ट सद्गुरू को जो दिया है लैप्टॉप ने मुझे प्यार से बुलाया और व्यंकस्ते हुए यूं समझाया बेटा जब सद्गुर के वचनों की इमेल्स तुम्हारे मन के इंबोक्स में आती हैं और बिना पड़े ही वो सभी दूसरों को फ तुम्हारे चच्चा करेंगे उन्हें दिमाग में कॉपी करके कर्म में पेस्ट करना जरूरी है आज तक लेटेस्ट हार्डवेर में मेमरी की कहा मजबूरी है नमर्ता और विशालता का सौफ्ट्वेर इंस्टॉल करके देख फिर खूब आश होगी यदि ग्यान का प्रोल ऑल्टर डिलीट करो नेरा कार प्रभू की वेबसाइट पे जाने के लिए सकार गुरू के आइकन पर डबल क्लिक करो फिर आनंद के इंटरनेट एक्स्प्लोरर से जितनी चाहो उतनी खुशियां पिक करो तुम्हारी जोली का डिस्क स्पेस यकीनन कम पढ़ पर इसकी रहमतों का डाउनलोड खतम ना हो पाएगा मैंने लैप्टॉप की बात को स्विकार किया और उसके सचे संदेश को नमसकार किया हम भक्ती की विंडोस में रहे लॉग इन और कभी ना हो लॉग आउट बरम रहे फिर रिसाइकल बिन में माया की ना एरर ना हम सब प्रभू के इंटरनेट से सदा खुद को रखे कनेक्ट लाइफ के शटडाउन होने से पहले पूरा खरे प्रोजेक्ट